पंद्रा जून दो पहर दो बजे गलवान घाटी हिमालाई की उचाईई उपर भारतिय सीमा का एक सुधूर वीरान इलाका कॉर्पल एमद बेस को खबर देते हैं कि फॉवर्ट पोस्ट से जंडा नदारत है सर्थ देखे वहाँ और भी है परवतो पर उस दिन पॉजी कमांडोस अकेले में थे दुश्मन जैनिकों ने घिर्टे पत्थरों की आज लेकर वर्टी यूनिट पर भवा भोल दिया कबिर बेस कार्व स्कॉर्ट थ्री का भारतिय शेंत्र घुस पैटियों से सामना हुआ रिपेट स्कॉर्ट थ्री का दुश्मनों से सामना हुआ लेफटनेंट सिंकी पिट्रूल थ्री टीम को जिस आखरी विरोधी का सामना करना पड़ा वो थे भूस खलं से किरे पत्थर और चट्टा और थे अंधेरा चा गया छे घंटे बाद जब लेफटनेंट सिंकी आख खुली तो उनका सर चक्रा रहा था पहाड से हुई पत्थरों की उस बोचार से खरोचों और घावों के साथ उनके सर पर भी चोटाई थी एहमद, धिलो, रवी फिर भी उनकी हालत उन दोनों फौजी भाईयों से बैतर थी जो उनके पास बर्फ में शहीद हो चुके थे कम से कम वो जिन्दा तो थे भारतीय सेना बिना लड़े कभी हार नहीं मानती और फौजी कभी पीछे नहीं हटता ये लड़ाई ऐसे खत नहीं होगी कर लो मामेल कर दो कर सकतल